लेकिन इस वक्त मेरी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, वो आ रही है मुंबई से, और अनुज जी के आ, सबसे ज्यादा इंटरेस्ट की खबर होगी, देश के इंटरेस्ट की होगी। आंदोलनकारी किसानों से मिले हैं सीएम फड़नवीस। सीएम फड़नवीस विधानसभा में किसानों के दल से मिले हैं। मुंबई में करीब चालीस हजार किसान जुटे हुए हैं। अभिषेक शर्मा फोन लाइन पर है। अभिषेक, क्या हुआ वहां पर?
और देखिए, किसान जो है, जो किसान का एक शिष्टमंडल है वह इस वक्त पहुंच चुका है विधान भवन। विधान भवन में जो सीएम ने छह लोगों मंत्रियों कमेटी बनाई, और कमेटी मौजूद है, साथ ही सीएम खुद थोड़ी देर बाद मौजूद होंगे और सीएम इस पूरे मामले में मिलकर लोगों से बात करने वाले हैं। सबसे पहले जो सीएम से लगा जो किसान है लगातार बात किसानों से कर रहे थे, जो शिष्टमंडल है, और उसके बाद लगातार बातचीत करने के बाद यह कई निष्कर्ष है कि थोड़ी देर पहले ही महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री जो है विधानसभा में उन्होंने अनाउंस किया है कि हम सकारात्मक हैं, जो भी इनकी मांगे हैं वो मांगे लगभग लगभग हम मानने को तैयार हैं। लेकिन सबसे बड़ा जो एक अड़ंगा जो सामने लगा हुआ है कि जो वन विभाग की जो जगह है, जो पिछले कई सालों से वह उससे खेती करते आए हैं, वह उनकी किसानों की मांग है कि उसे उनके नाम पे किया जाए, वह एक सबसे बड़ा अड़ंगा दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा सभी मांगे, लेकिन इस वक्त सबसे बड़ी न्यूज है कि जो किसान, जो करीबन चालीस हजार के आसपास किसान इस मुंबई में है, वह इस वक्त सरकार के साथ है। सरकार ने उससे मीटिंग शुरू कर दी है। अब थोड़ी देर बाद इस पूरे मामले में मीटिंग खत्म होगी तो समझ में आ सकता है कि आखिरकार जो इनकी मेन जो मांगे हैं क्या सरकार मानती है या फिर वो आज विधानसभा घेरने की जो उनकी प्रक्रिया है वह उसमें काम आता है। जी।
अनुज जी, मुझे ये बताइए कि अब देवेंद्र फड़नवीस साहब के साथ विकल्प कौन कौन है? राजू शेट्टी साथ में, या आपने मुझे बताया सी पी I am के बैनर तले इनका जो किसान संगठन है वो इसको करवा रहा है, All India Kisan Sabha, और किसान गुजार इसके जो है वो प्रेसिडेंट है।
सभा जी।
आप मुझे ये बताइए कि मुख्यमंत्री के पास बहुत ही कल विकल्प बचे, कम विकल्प बचे हैं, अब मुख्यमंत्री क्या करेंगे इस हालत में?
देखो जी, देखिए उनकी जो मांगे हैं वो कई तरह की मांगे हैं, उन सबको किसी स्वीकारना किसी भी राज्य सरकार के लिए शायद संभव नहीं होगा, क्योंकि देखिए दस साल पहले सत्तर हजार करोड़ की कर्ज माफी केंद्र सरकार ने की थी, उसके बाद फिर किसान बोल रहे हैं कि पूरी कर्ज माफी करिए, तो हर दस साल में यदि कर्ज माफी करनी है तो फिर बैंक आपको कर्ज देना बंद कर देंगे, क्योंकि या राज्य या सरकारें भी जो है उनके लिए भी बहुत दिक्कत हो जाएगी।
बिल्कुल संभव नहीं होगा।
ये बात सही है कि किसानों को उनकी उपज की भरपूर और अच्छी कीमत मिलनी चाहिए, लेकिन तब हम पत्रकारों को, मीडिया को चीजें महंगी हो रही खाने पीने की, ये रोना फिर बंद करना होगा। दोनों चीजें एक साथ नहीं चल सकती। सरकारों के पास संसाधन बहुत सीमित होते हैं और यदि वो केवल इस तरह से दिए जाएंगे, उसकी जगह यदि इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर दिया जाए, यानी किसानों को सिंचाई की भरपूर सुविधा मिल जाए, उनको बिजली मिल जाए, उनको भंडारण की सुविधा हो जाए, तो शायद उनको अधिक अच्छी कीमत मिल जाएगी, अधिक लाभ मिल जाएगा। उसमें जो पैसे लगने हैं वो यदि पहले ही बढ़ जाएंगे तो शायद वो काम नहीं हो पाएगा। दूसरा, यहाँ पर किसानों, ये जो लोग हैं, इनमें किसानों के अलावा किसान मजदूर भी हैं, खेतीहर मजदूर, और उसके अलावा जो वो आदिवासी जो जंगलों में रहकर खेती करते हैं वो जमीन का पट्टा चाहते हैं। उसी क्षेत्र में आ, नदी जोड़ो प्रोग्राम भी होने वाला है, जिसके लिए डूब में कुछ जमीन आने वाली है, उसको संग, उसके संरक्षण की भी कोशिश हो रही है। और एक महामार्ग जो ना, नागपुर से सूरत तक का बन रहा है, जो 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 विकास महामार्ग कहा जा रहा है उसके लिए जमीन एक्वायर करने की भी दिक्कतें कुछ आ रही है। उस सबसे मिला जुला ये आंदोलन है। सारी मांगे मेरे ख्याल से मुख्यमंत्री नहीं मांग पाएंगे, लेकिन जो वाजिब होंगी उसको मानने की हर संभव कोशिश सरकार करेगी। कर्ज माफी वो पहले ही घोषित कर चुकी है, जिसमें चालीस तिरालीस हजार करोड़ रुपए करीब लोगों के अकाउंट में ट्रांसफर भी हो चुके हैं राज्य सरकार के द्वारा। इसलिए देखना होगा कि कितनी मांग वो स्वीकार कर पाते हैं।
कितनी मांग स्वीकार कर पाते हैं, क्योंकि किसानों की मांगों का बंडल बहुत बड़ा है, उनकी कई सारी एक्सपेक्टेशंस है और सरकार से एक्सपेक्टेशंस एक वोटर की क्यों ना हो, ये भी अपने आप में एक बात है। लेकिन फिलहाल हम इंतजार करेंगे क्योंकि खबर अभी खत्म नहीं हुई है, खबर अभी जारी है। किसान उनसे मुलाकात के बाद क्या कहते हैं, क्या अपने आंदोलन को जारी रखते हैं, कल क्या विधानसभा का घेराव वो करेंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। फिलहाल एक ब्रेक।